हम्म तो ये अगर अब आप इसको प्रोग्राम को देखते हैं तो यहाँ पे है ना, in this example the user must input two numbers. अब हम यूजर से दो नंबर इनपुट करवा रहे हैं। Then we print the sum by calculating और एडिंग द टू नंबर्स। तो देखिए अब टू नंबर इनपुट करा रहे हैं, इसलिए हमें कितने वेरिएबल लेने पड़ेंगे, हमें दो वेरिएबल डिक्लेयर करने पड़ेंगे। दो वेरिएबल कैसे डिक्लेयर करते हैं ये हमने पहले भी देखा था, यूजर से जब हम वेरिएबल हमने बनाना सीखा था, इंट एक्स और कॉमा वाई, इसके थ्रू आप वो कर सकते हो, दो वेरिएबल डिक्लेयर कर सकते हो। फिर हम एक और वेरिएबल वो ले रहे हैं इंट सम नाम का। इस बार हमने वेरिएबल का नाम क्या लिखा है, सम। तो हमने टोटल तीन वेरिएबल डिक्लेयर कर लिए, int x, y and sum. अब हमने यूजर को सामने एक आउटपुट में एक मैसेज दिखाया, सी आउट लिख के, टाइप द नंबर। जब वो नंबर टाइप करेगा वो कहाँ चला जाएगा, एक्स के अंदर। फिर उसके सामने एक और मैसेज आएगा, टाइप अनदर नंबर, वो कहाँ चला जाएगा, वो वाई में चला जाएगा। और सम के अंदर ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगा, सम के अंदर आ जाएगा एक्स प्लस वाई। और लास्ट में हम सी आउट करके सम को प्रिंट करा लेंगे कि सम इज. ऐसे आपको दो नंबर्स को इनपुट कराना है, तीसरे नंबर में उनका एडिशन को पुट करना है और उसको प्रिंट आउट पे देना है। तो लेट्स सी दिस एग्जाम्पल ये कैसा वर्क करेगा ऑन रन टाइम। ये रन टाइम पे हम आ गए हैं। इधर वापस से अगर हम इसको देख रहे हैं तो हेडर फाइल्स इंक्लूड कर दी है, नेम स्पेस इंक्लूड कर दिया है। मेन फंक्शन के अंदर हमने दो वेरिएबल दिए और एक वेरिएबल सम नाम से बनाया है। अभी हमारे सामने स्क्रीन पे सी आउट में टाइप अ नंबर ये लिखा आ रहा है और टाइप अनदर नंबर ये लिखा हुआ आ रहा है। तो हम पहला नंबर डालते हैं फाइव, दूसरा नंबर डालते हैं सिक्स। अब जब हम एंटर करेंगे फाइव और सिक्स का, तो हमारा ये लाइन अब एग्जीक्यूट पहले तो होगी, दोनों प्लस हो जाएंगे, सम के अंदर चले जाएंगे और सम को आउटपुट में ले लेंगे, सम इज जो भी है। तो इसको हम एंटर, देखिए सम इज इलेवन, तो अब हमने इसमें इलेवन ले लिया। तो ये हमने अब क्या किया, प्लस कर दिया और इनपुट लेके प्लस कर रहे हैं। इसमें जब भी आप नंबर चेंज करोगे, अब इनपुट में अब नंबर फिक्स नहीं है। अगर मैं यहाँ पे टेन और यहाँ पे फिफ्टीन डाल रहा हूं तो मेरा आंसर ट्वेंटी फाइव आ रहा है। तो अब यूजर जो भी नंबर डालेगा आंसर हमारा वो आ जाएगा।
प्रोग्राम की अगर कॉम्प्लेक्सिटी अब आप और धीरे धीरे बढ़ाना चाहते हो तो अब आप इसको धीरे धीरे और बढ़ा सकते हो। जैसे इधर आपने सम यूज किया है, इसी तरीके से इसी को कॉपी करके अब मान लो मेरे को आ, वो भी करना है, इस वाले में हम नहीं कर पाएंगे इधर हमें माइनस अगर यूज करना है तो हमें एक और वेरिएबल लेना पड़ेगा इधर जो माइनस की वैल्यू को होल्ड कर सकता है। हमने इधर कर दिया डिफरेंस x माइनस वाई। फिर मल्टीप्लीकेशन भी ले सकते हैं, मल्टीप्लीकेशन का कोई नाम दे दीजिए वेरिएबल का और x इंटू वाई कर दीजिए। तो ऐसे हम प्लस माइनस मल्टीप्लीकेशन डिवीजन वगैरह जो भी आपको यूज करना है आप उसको अपने हिसाब से क्रिएट करके बना सकते हैं। अगर इसी से रिलेटेड हम एक एक्सरसाइज भी देखें तो उसको हम देखते हैं अब।